पूरा बिहार जानता है कि जब इनके माता पिता आदरणीय लालू जी और राबड़ी जी को बिहार की सत्ता संभालने का मौका मिला था, तब बिहार किस तरह से पिछड़ा रह गया था, बिहार का कैसे इन लोगों ने बेड़ा गर्क किया था। तेजस्वी यादव जी ने फिर एक बार अपनी अपरिपक्वता का परिचय दिया है। कोई रोडमैप तो बताया नहीं है उन्होंने, लेकिन बड़े बड़े लोक लुभावन वादे जरूर कर दिए हैं। 10 लाख लोगों को नौकरी देने का वादा जरूर कर रहे हैं तेजस्वी यादव, लेकिन कोई खाका नहीं है उनके पास।
नमस्कार, मैं प्रिया एक बार फिर से स्वागत करती हूं आपका bharat live में। सभी पार्टियां जो हैं अब चुनाव प्रचार प्रसार में लग चुकी हैं। सभी अलग अलग दल के नेता जो हैं रैलियां कर रहे हैं। कुछ जो नेता हैं वो कुछ पार्टी जो है वो लगातार घोषणा पत्र, तमाम वादे के जो लिस्ट होते हैं वो जारी कर रहे हैं। सभी पार्टियों ने जारी भी कर दिया ऐसी लिस्ट। इस पर राजद ने भी जारी किया है घोषणा पत्र। उस पर जो है JDU के प्रवक्ता जो है अभिषेक झा, उनके तरफ से एक वार आया है। उन्होंने एक वीडियो रिलीज़ किया और वीडियो के माध्यम से उन्होंने तेजस्वी यादव से पूछा कि जो तमाम वादे वो कर रहे हैं वो बेसलेस हैं, खोखले हैं। क्या कुछ उन्होंने कहा है, आप वीडियो में सुनिए।
राजद के युवराज तेजस्वी यादव जी ने अपनी पार्टी का घोषणा पत्र जारी किया है। पूरा बिहार जानता है कि जब इनके माता पिता आदरणीय लालू जी और राबड़ी जी को बिहार की सत्ता संभालने का मौका मिला था, तब बिहार किस तरह से पिछड़ा रह गया था, बिहार का कैसे इन लोगों ने बेड़ा गर्क किया था। तेजस्वी यादव जी ने फिर एक बार अपनी अपरिपक्वता का परिचय दिया है। कोई रोडमैप तो बताया नहीं है उन्होंने, लेकिन बड़े बड़े लोक लुभावन वादे जरूर कर दिए हैं। 10 लाख लोगों को नौकरी देने का वादा जरूर कर रहे हैं तेजस्वी यादव, लेकिन कोई खाका नहीं है उनके पास। मैं उनसे आग्रह करना चाहता हूं कि बिहार के युवाओं को उन्हें बताना चाहिए कि ऐसी कौन सी स्कीम है जिसके तहत व्यवसाय करके उन्होंने इतनी संपत्ति में वृद्धि कर ली है। बिहार की जनता को झांसा देने का प्रयास जरूर कर रहे हैं ये लोग, लेकिन एक बात निश्चित है, बिहार की जनता चतुर है, सारी बातों को समझती है और उनके झांसे में कभी नहीं आएगी। आगामी विधानसभा के चुनाव में जनता नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में एनडीए की सरकार बिहार में बनाने जा रही है।
तो जैसा कि आपने सुना कि अभिषेक झा ने क्या कुछ कहा तेजस्वी यादव के घोषणा पत्र पे। उन्होंने जो रोजगारी के जो तेजस्वी यादव वादे कर रहे हैं 10 लाख युवाओं को रोजगार देने का, उन्होंने कहा कि जो जब लालू प्रसाद यादव जब थे तब क्या हुआ था। उन्होंने उनके पिता के जो शासनकाल को भी याद दिलाया अपने वीडियो में। तो हम लोग आपके सामने ऐसे ही अपडेट लाते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।
बढ़ाएं अपना कदम सक्सेस की ओर शिखर करियर इंस्टीट्यूट के साथ। शिखर करियर इंस्टीट्यूट पूर्वी भारत में एकमात्र कोचिंग संस्थान जो एक्सक्लूसिवली है मेडिकल एंट्रेंस एग्जाम के लिए।